हेलो फ्रेंड्स, Krishna classes में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे B.A. 3rd Semester की Unit-IV literary terms. ये हमें दिखाई दे रहा है Unit-IV literary terms of drama second. मतलब लिटरेरी टर्म्स ऑफ सेकंड क्यों लिखा है? जो यूनिट हमारी थर्ड है उसमें भी लिटरेरी टर्म्स हैं और Unit-IV में भी लिटरेरी टर्म्स हैं, ठीक है। तो there are 8 literary terms of drama in unit fourth. 8 हैं इसमें, देखिए ये हैं 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। तो देखेंगे, पढ़ेंगे, इनको समझेंगे। पहली है literary term unity of time, place और एक्शन। टाइम मतलब समय, स्थान और क्रिया मतलब क्रिया मतलब कार्य, ठीक है। यूनिटी ऑफ टाइम प्लेस का विशेष महत्व होता है लिटरेरी टर्म्स में। किसी भी ड्रामा को लिखा जा रहा है तो उसमें टाइम, प्लेस और एक्शन का विशेष ध्यान रखा जाता है। तो इसकी मैंने बहुत अच्छे से वीडियो बनाई है। सेकंड है सेटिंग। सेटिंग का मतलब होता है समय और स्थान जिसमें कुछ घटित होता है। मतलब किसी भी ड्रामा को लिखने से पहले हम क्या बनाते हैं, एक सेटिंग बनाते हैं। कोई भी काम करते हैं उसकी भी एक सेटिंग बनाई जाती है। बिना सेटिंग के हम <clears throat> किसी भी काम को बहुत अच्छे से नहीं कर सकते, ठीक है। थर्ड है स्पूनरिज्म। स्पूनरिज्म होता है ए, बोलते हुए जुबान फिसलना, मतलब कुछ का कुछ कह जाना। ये एक लिटरेरी टर्म्स होती है जिससे कुछ हास, कुछ इफेक्टिव क्रिएट करने के लिए राइटर्स स्पूनरिज्म का प्रयोग करते हैं ड्रामास के अंदर। और बहुत अच्छे से मैंने इसकी डीप एंड वाइड वीडियो बनाई हुई है और वो अपलोडेड है। अगला है लिटरेरी टर्म स्टेज डायरेक्शंस, मंच या रंगमंच निर्देशन। मतलब जब कोई भी ड्रामा स्टेज पर डिस्प्ले किया जाता है, दिखाया जाता है, तो उसके कुछ निर्देशन होते हैं, तो वो एक, ये भी एक लिटरेरी टर्म है, तो स्टेज डायरेक्शंस, ठीक है। 5 है सिंटैक्स। सिंटैक्स को हिंदी में कहते हैं भाषा की वाक्य व्यवस्था। किसी या कह लीजिए भाषा की वाक्य व्यवस्था, या कह लीजिए किसी भाषा के वाक्य की रचना में निहित नियमों की व्यवस्था, ठीक है। जैसे ड्रामा के अंदर भाई ड्रामा लिखा जा रहा है तो भाषा का यूज़ तो होगा ही, ठीक है। तो कहाँ कैसे विचार हैं, इमोशनल हास्यास्पद कैसे क्या है, उसी हिसाब से भाषा का प्रयोग करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है समय सिचुएशन के अकॉर्डिंग भाषा का प्रयोग करना। नेक्स्ट है थीम। थीम को हिंदी में कहते हैं विषय वस्तु। हर एक टॉपिक की, हर एक ड्रामा की, चाहे वह हम कोई भी टॉपिक लिख रहे हैं या कहीं भाषण देने गए हैं, क्या होती है, हर चीज़ की एक विषय वस्तु होती है, थीम होती है, ठीक है। तो हर ड्रामा की कोई ना कोई थीम होती है। नेक्स्ट है अंडरस्टेटमेंट। अंडरस्टेटमेंट भी एक लिटरेरी टर्म है और तो ये होता है वास्तविकता से कम आंकना, किसी भी चीज़ को उसकी वास्तविकता से कम आंकना, या कह लीजिए किसी भी करेक्टर को उसकी वास्तविक वास्तविकता से कम आंकना, जो रियली में वो है, ठीक है। बहुत सारे करेक्टर्स ऐसे होते हैं ना, अहंकार हो जाता है और वो किसी भी सामने वाले करेक्टर को कभी-कभी, जैसे नायक को खलनायक मेन होते हैं ड्रामा के अंदर, तो खलनायक को ये गलत फहमी हो जाती है तो वो नायक को हमेशा अंडरस्टेटमेंट करता रहता है, मतलब अरे वो तो कुछ नहीं है, मतलब उसके अंदर प्राउड हो जाता है। जैसे कि रावण राम को हमेशा अंडरस्टेटमेंट करता था। नेक्स्ट है वेरिसिमिलिटेट। वेरिसिमिलिटेट का मतलब होता है सत्याभास या सत्य का आभास। ये भी एक लिटरेरी टर्म होता है, इसका ड्रामे के अंदर प्रयोग होता है, सत्य का आभास, मतलब पहले से ही किसी भी बात का आभास हो जाना, किसी भी सत्य बात का आभास हो जाना, जो बाद में मतलब पहले से आभास हो जाए और बाद में वो चीज़ सही साबित हो जाए, ठीक है, ये लिटरेरी टर्म होती है। प्रत्येक टर्म को की मैंने अलग-अलग वीडियो बनाई हुई है और आप वहाँ पर इनको सबको बहुत ही डीप एंड वाइड अच्छे से पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं, ठीक है। इस तरह से हमारे ये कितने एट, एट लिटरेरी टर्म्स हैं इसके अंदर, Unit-IV के अंदर, ठीक है। Thank you. जय हिंद, जय भारत।